हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शेयर की जिसका करंट प्राइस तो ढाई सौ रुपये है, लेकिन देखिए सड़सठ रुपये का ये डिविडेंड दे रहा है। अगर इसके हम कैलकुलेट करते हैं तो ये पड़ता है लगभग लगभग तीस परसेंट का। और ये जो सड़सठ रुपये है इसके लिए देखिए लास्ट में हम बताएंगे कि ये एक सौ चौंतीस आप कैसे कर सकते हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए चलते हैं फिर वीडियो पर। और देखिए पहले ही मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये जो वीडियो है सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, इन्वेस्ट करना या ना करने की इसमें कोई भी सलाह नहीं है। आप अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें अगर इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं तो। इसमें देख लेते हैं, देखिए सत्रह सौ सात करोड़ की कंपनी है, दो सौ छियासी करंट प्राइस हो गया है। ये बढ़ा है क्योंकि इसमें जो है पहले ये ढाई सौ ही था, लेकिन जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुई उसके बाद थोड़ा सा बढ़ गया है। ये बुक वैल्यू दो सौ की है तो बुक वैल्यू के पास है इस समय। पी सिर्फ चौदह का है, सस्ता है। आर ओ सी बाईस दशमलव चार का और आर ओ ई है लगभग सत्रह परसेंट का। फेस वैल्यू पाँच परसेंट की है। कॉन्ज और प्रोज देखें तो देखिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है। तीस दशमलव आठ परसेंट का इसने हेल्थी डिविडेंड पे आउट बना रखा है। और अगर कॉन्ज देखें तो इसकी सेल्स ग्रोथ पुअर है, लगभग सात परसेंट की है बस। कंपनी में हमें अगर हम इसकी सेल्स देखें तो बढ़ती हुई दिखाई देंगी, तीन सौ की हुआ करती थी, नौ सौ पहुँच गई हैं। और साथ ही साथ अगर इसके हम देखें प्रॉफिट तो नीचे आते हैं, देखिए प्रॉफिट भी कंपनी अच्छे कर रही है। कभी ग्यारह करोड़ के हुआ करते थे, अब ये ग्यारह करोड़ से बढ़कर पहुंच गए हैं एक सौ अट्ठारह करोड़। तो इसमें भी एक शानदार जंप हमें देखने को मिली है इसके प्रॉफिट में भी। नीचे अगर हम देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न तो यहाँ आप देखिए ये है अट्ठावन परसेंट, अट्ठावन परसेंट प्रमोटर्स के पास है, तीन परसेंट एफ I I के पास और लगभग साढ़े पंद्रह परसेंट डी I I के पास। गवर्नमेंट के पास कुछ नहीं है। ये अभी हम आ चुके हैं कंपनी के नोटिस पर और यहाँ आप देखेंगे कि ये जो कंपनी है टेलीकॉम सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। साथ ही साथ अगर इसमें देखें, देखिए रिजल्ट भी इसका आया है, तो अगर रिजल्ट देखते हैं तो इनकम हुई है इसकी दो सौ चौवालीस करोड़ की, जो पिछले साल थी दो सौ तेईस करोड़ की पिछले क्वार्टर में। और अगर इसका प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट भी काफ़ी हमें बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ आप देखेंगे नीचे आते हैं, ये देखिए अड़तीस करोड़ का हो गया है, जो पिछले बार था सत्ताईस करोड़ का, लेकिन पिछले साल सेम क्वार्टर में ये बयासी करोड़ का था। तो ईयर ऑन ईयर गिरी है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये बढ़ती हुई हमें दिखाई दी है। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है। और यहाँ आप देखिए कि ये जो है डिविडेंड इसने डिक्लेयर किया है सड़सठ रुपये का, सिक्सटी सेवन का। अब देख लेते हैं देखिए कि इस सड़सठ रुपये को हम डबल कैसे करेंगे, मतलब एक सौ चौंतीस रुपये कैसे ले सकते हैं हम इस डिविडेंड को। तो फ्रेंड्स अगर आपको देखिए ये सड़सठ की जगह एक सौ चौंतीस रुपये का डिविडेंड चाहिए तो आपके पास होना चाहिए एंजल वन का अकाउंट। इस एंजल वन में जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ सर्च बार में आप इसका नाम डालेंगे टीवी टुडे नेटवर्क, ये आपकी लिस्ट में आ जाएगा। फिर इसको आप जो है बाय के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और बाय के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक विंडो खुलेगी इस तरह की। तो आप जैसे इसमें क्वांटिटी डालेंगे, देखिए मैंने एक डाली है जैसे, तो यहाँ बता रहा है कि जो प्राइस है अभी दो सौ छियासी रुपये दस पैसे का है, लेकिन जैसे ही मैंने ये क्वांटिटी डाली एक एक क्वांटिटी, तो हमें दो सौ छियासी रुपये दस पैसे देने पड़ेंगे इसके। लेकिन यहाँ पर आप नीचे देखेंगे बाय ऑन मार्जिन, तो अगर हम बाय ऑन मार्जिन पर करेंगे तो दो गुना हमें इसमें शेयर मिल जाएंगे, मतलब कि हमें एक खरीदने के लिए सिर्फ एक सौ तैंतालीस रुपये पाँच पैसे देने पड़ेंगे। तो मान लीजिए कि हमें दस शेयर खरीदने हैं, तो दस शेयर को अगर हम खरीदेंगे तो हमें जो पैसा लगेगा वो लगेगा दो हज़ार छः सौ इकसठ रुपये, सॉरी दो हज़ार आठ सौ इकसठ रुपये। लेकिन इसी को हम अगर मार्जिन पे करेंगे तो ये घटकर हमारा हो जाएगा आधा, मतलब चौदह सौ तीस रुपये पचास पैसे। तो आधे रेट पे हमें दस शेयर मिल जाएंगे, या दो हज़ार आठ सौ इकसठ रुपये होंगे तो दस की जगह हमें बीस शेयर भी इसमें मिल जाएंगे और डिविडेंड फिर उसके हिसाब से हमें मिलेगा, तो डबल हो जाएगा डिविडेंड भी हमारा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।